नमस्कार आदाब, न्यूज़क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। जेएनयू शिक्षक संघ ने रिटायर्ड फ़ैकल्टी को मिलने वाली पेंशन की मांग तेज की। अपनी बर्खास्तगी को चुनौती देंगे डॉक्टर कफील खान। महाराष्ट्र रोडवेज कर्मचारियों की हड़ताल जारी, मंत्री ने की यूनियनों से बात। Tamilnadu में बारिश के कहर से 14 लोगों की मौत। पाँच राज्यों में चुनाव प्रचार पर बीजेपी ने खर्च किए दो सौ बावन करोड़ रुपए, 60% सिर्फ बंगाल में। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी शिक्षक संघ यानी JNUTA ने गुरुवार को रिटायर्ड फ़ैकल्टी सदस्यों की लंबित पेंशन तत्काल प्रभाव से जारी किए जाने की मांग की। JNUTA ने कहा कि जेएनयू शिक्षक संघ रिटायर फ़ैकल्टी सदस्यों की न्याय की लड़ाई में उनके साथ खड़ा है और प्रशासन से मांग करता है कि उनकी पेंशन और उन्हें मिलने वाली बाकी सुविधाएं जल्द से जल्द जारी की जाएं। शिक्षक संघ ने यह भी आरोप लगाया है कि ये पेंशन वीसी के कहने पर रोकी गई है। 2019 में 48 फ़ैकल्टी सदस्यों का नाम चार्जशीट में आया था क्योंकि वह 2018 में एक प्रदर्शन में शामिल हुए थे। इसके बाद इस फ़ैकल्टी के सदस्यों की पेंशन रोक दी गई थी। मगर मार्च 2020 में दिल्ली हाईकोर्ट ने इस मामले पर फैसला सुनाया था कि पेंशन का रोका जाना सही नहीं है। जेएनयू शिक्षक संघ ने अपने बयान में कहा है कि हाईकोर्ट के आदेश के एक स-, एक साल से ज़्यादा बीतने के बाद प्रशासन ने पेंशन जारी नहीं की है। गोरखपुर के बीआरडी मेडिकल कॉलेज में बच्चों की मौत के मामले पर उत्तर प्रदेश सरकार ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए डॉक्टर कफील खान को बर्खास्त कर दिया है। डॉक्टर कफील खान सरकार के इस फैसले को अदालत में चुनौती देने की तैयारी कर रहे हैं। डॉक्टर कफील की बर्खास्तगी का फैसला Uttar Pradesh public service commission यानी यूपीपीएससी की मंजूरी के बाद लिया गया। यूपीपीएससी ने उनकी बर्खास्तगी का आदेश मेडिकल शिक्षा विभाग को भेजा था। मेडिकल शिक्षा विभाग प्रमुख सचिव आलोक कुमार ने फोन पर बताया कि 4 वर्ष से निलंबित डॉक्टर कफील को अब बर्खास्त कर दिया गया है। जब न्यूज़क्लिक ने डॉक्टर कफील खान से संपर्क किया तो उन्होंने कहा कि बीआरडी मेडिकल कॉलेज में अगस्त 2017 में करीब तिरसठ बच्चों ने ऑक्सीजन की कमी के कारण दम तोड़ दिया था। ऑक्सीजन की कमी का कारण यह था कि उत्तर प्रदेश सरकार ने ऑक्सीजन सप्लायर्स को भुगतान नहीं किया था। डॉक्टर कफील अपनी बर्खास्तगी को अदालत में चुनौती देंगे। उनका कहना है कि उन्हें पहले भी न्यायिक प्रक्रिया पर भरोसा था और अब भी पूरा भरोसा है कि उनके साथ न्याय होगा। घाटे में चल रहे एमएसआरटीसी यानी महाराष्ट्र राज्य सड़क परिवहन निगम के राज्य सरकार में विलय की मांग को लेकर कर्मचारियों की हड़ताल जारी है। इस बीच राज्य, राज्य के परिवहन मंत्री अनिल परब ने कर्मचारियों से अपनी हड़ताल वापस लेने की अपील की है।
एक आधिकारिक विज्ञापन के मुताबिक एमएसआरटीसी के अध्यक्ष परब ने कहा कि राज्य सरकार के गेस्ट हाउस में महाराष्ट्र एसटी कर्मचारी संयुक्त कार्रवाई समिति के एक प्रतिनिधिमंडल के साथ बैठक के दौरान हड़ताल खत्म करने की अपील की। विज्ञापन में परब के हवाले से कहा गया है कि हड़ताल के कारण निगम को नुकसान उठाना पड़ रहा है। हड़ताल को वापस लिया जाए, अभी भी देर नहीं हुई है। इस बीच अदालत ने यूनियन नेताओं और कर्मचारियों को शुक्रवार तक अपना जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है तथा विषय की अगली सुनवाई 15 नवंबर के लिए निर्धारित कर दी गई है। निगम ने अब तक 2000 से ज़्यादा कर्मचारियों को बर्खास्त कर दिया है। दक्षिण राज्य Tamilnadu में भारी बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त है। राज्य में बारिश से होने वाली घटनाओं में अब तक 14 लोगों की मौत हो चुकी है। राज्य की स्थिति सुधार, सुधरने के बजाय और बिगड़ती जा रही है। मौसम विभाग ने जानकारी दी है कि चक्रवाती तूफान आज Tamilnadu के तट पर पहुँच सकता है। तूफान के मद्देनज़र राज्य के नौ जिलों में रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है। मौसम विभाग ने बताया कि 12 से 14 नवंबर के बीच Tamilnadu के कई इलाकों में बारिश होने की संभावना है, जबकि Tamilnadu के कुछ इलाकों जैसे पुदुचेरी और कराईकल में गरज और बिजली चमकने की संभावना है। भारतीय जनता पार्टी की ओर से इस साल असम, पुदुचेरी, Tamilnadu, पश्चिम बंगाल और केरल में हुए विधानसभा चुनावों में प्रचार पर दो सौ बावन करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। इस, इन पैसों का 60 प्रतिशत हिस्सा केवल तृणमूल कांग्रेस शासित राज्य पश्चिमी बंगाल में प्रचार के लिए किया गया। निर्वाचन आयोग को सौंपे गए इलेक्शन के खर्चे के एक स्टेटमेंट के अनुसार भाजपा की ओर से इन राज्यों में दो सौ बावन करोड़ दो लाख इकहत्तर हजार रुपये खर्च किए गए हैं। इनमें से असम चुनाव के लिए लगभग तिरालीस करोड़ रुपए और पुदुचेरी विधानसभा चुनावों के लिए लगभग पाँच करोड़ रुपए खर्च किए गए। Tamilnadu में 22, केरल में 29 और पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा यानी 150 करोड़ रुपए बीजेपी ने इस प्रचार पर खर्च किए हैं। आपको बता दें कि कुछ ही महीने महीनों में पाँच राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। और अंत में कोरोना अपडेट, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार यानी 12 नवंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के करीब 12,500 नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से बीते दिन 501 मरीजों की मौत हुई। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित 13,000 से ज़्यादा मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों में 1100 मामलों में कमी आई है। देश में कोरोना मामलों की संख्या बढ़कर अब तीन करोड़ पैंतालीस लाख हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख साठ हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित तीन करोड़ अड़तीस लाख से ज़्यादा मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या एक लाख पैंतीस हज़ार के करीब हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार कोरोना वैक्सीन की अब तक करीब 110 करोड़ 80 लाख डोज दी जा चुकी हैं, जिनमें से तिरपन लाख से ज़्यादा वैक्सीन की डोज बीते 24 घंटों में दी गई है।
आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।